एरेज आप सिर्फ इंटीजर या अनसाइंड इंटीजर की नहीं बना सकते, आप बुलियन की भी एरे बना सकते हैं, इनम की एरे बन सकती है, स्ट्रक्चर की एरे बन सकती है। बुलियन की एरे बनाने के लिए बहुत सिंपल सा तरीक़ेकार है, आप बूल स्क्वायर ब्रैकेट थ्री वेरिएबल का नाम इक्वल्स और स्क्वायर ब्रैकेट में ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स देते चले जाएं तो वो बुलियन की एरे बन जाएगी। उसको एक्सेस करने का तरीक़ेकार वही है जो हमने, ये फिक्स साइज एरे है तो एक्सेस करने का तरीका वही है जो कि हमने पहले देखा है। तो बुलियन की भी फिक्स्ड और डायनामिक दोनों तरह की एरेज बन सकती हैं। डेटा टाइप समझनी है कि आप ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इंट और यूइंट की एरे बना सकें, आप बुलियन की भी एरे बना सकते हैं, आप स्ट्रिंग की एरे बना सकते हैं, आप इनम की एरे बना सकते हैं। इनम की एरे बनाने का तरीक़ेकार बहुत सिंपल है, आप अपनी इनमरेशन बना लें पहले। तो आपने लिखा इनम जेंडर और उसमें दो वैल्यू दे दी मेल फीमेल। अब आप जब, क्योंकि ये अब आपकी कस्टम डेटा टाइप है, कस्टम डेटा टाइप बनाने के लिए जिस तरह इंट की एरे बनाते हैं तो आप लिखते हैं इंट स्क्वायर ब्रैकेट वेरिएबल का नाम, इसी तरीके से आप अपनी इनम की एरे बनाने जा रहे हैं तो आपकी इनम का नाम है जेंडर, तो आप लिखेंगे जेंडर स्क्वायर ब्रैकेट, दो इंडेक्स की एरे बनानी है, चार दस जितनी भी, फिर वेरिएबल का नाम इक्वल्स स्क्वायर ब्रैकेट। अब यहाँ पर आपको इनम की वैल्यू चाहिए तो आपने दे दिया gender dot male comma gender dot female, और अगर तीन रखा है तो एक और gender dot male gender dot female, जितनी मरतबा। तो आप इनम को इस तरीके से एरे बनाकर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को बनाने का तरीक़ेकार जो हम देख चुके हैं पहले कि आपने लिखा स्ट्रक्ट, स्ट्रक्चर का नाम आपने बनाया student, square bracket curly bracket open curly bracket close, उसमें आपने अपने वेरिएबल दे दिए, तो मैंने दे दिया नेम और एज। अब ये एक स्ट्रक्ट बन गया है, कस्टम डेटा टाइप है हमारी, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। जिस तरह इनम की एरे बनाई थी, जिस तरह आप इंट की एरे बनाते हैं तो पहले डेटा टाइप देते हैं, तो यहाँ पर आपने अपनी डेटा टाइप दे दी struct student, student square bracket two variable का नाम इक्वल्स स्क्वायर ब्रैकेट। अब यहाँ पर आप दो स्ट्रक्ट के ऑब्जेक्ट दे देंगे, जिस तरीके से आप स्ट्रक्ट बनाते हैं, स्टूडेंट राउंड ब्रैकेट उसमें नेम और एज दे दी, दूसरा स्टूडेंट एज कॉमा सेपरेटेड आप क्या कर देंगे। तो इस तरीके से आप स्ट्रक्ट की एरे बना सकते हैं। एग्जैक्टली स्ट्रिंग की एरे भी इसी तरीके से बनेगी, आप स्ट्रिंग की एरे बनाएंगे, स्ट्रिंग स्क्वायर ब्रैकेट वैल्यू दे दी आपने, नंबर दे दिया थ्री फोर जितना भी इंडेक्स बनाना है इक्वल्स, और स्क्वायर ब्रैकेट में आपने मल्टीपल स्ट्रिंग की वैल्यूज दे दी। तो इस तरीके से आप डिफरेंट Data Types की एरे बना सकते हैं, फिक्स्ड भी और डायनामिक एरे भी।